इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच खेले जाने वाले पहले टी ट्वेंटी सीरीज़ से ठीक पहले team India ko लगा बहुत बड़ा झटका। जी हाँ दोस्तों, team India में इस सिरीज़ के लिए कप्तान Kl Rahul को बनाया गया था, जो इस सिरीज़ से इंजर्ड हो गए हैं, जिस कारण वो आने वाले कल के मैच के साथ साथ पूरी सीरीज़ में नहीं खेल पाएंगे। और साथ ही साथ kuldeep yadav spinner bowler net में प्रैक्टिस करते समय उनके दाहिने हाथ में चोट आ जाने के कारण वो भी पूरी सिरीज़ से बाहर हो गए हैं। और यह दोनों बुरी खबर जो है अभी कुछ देर पहले ही आई है, इस वजह से यह दोनों खिलाड़ी इस सिरीज़ से बाहर हो गए हैं, क्योंकि इस सिरीज़ में रोहित कोहली और जसप्रीत बुमराह जैसे बड़े खिलाड़ियों को आराम दिया गया है। इसलिए दोस्तों इस सिरीज़ में अब कप्तानी करने का मौका दिया गया है rishabh pant को, और वाइस कैप्टन के रूप में नजर आएंगे hardikpandya। और किसी कारणवश अगर rishabh pant injured हो जाते हैं तो दोस्तों साउथ अफ्रीका के खिलाफ कप्तानी करते हमें hardikpandya दिखाई देंगे, जो कि दोस्तों साउथ अफ्रीका के खिलाफ 18 लोगों का स्क्वाड तैयार किया गया था, जिससे दो खिलाड़ी बाहर हो गए हैं, अब 16 लोग ही बचे हैं। जिस कारण दोस्तों ये इच्छा जताई जा रही है कि kl Rahul की जगह पे Shikhar Dhawan को मौका मिल सकता है। और यह भी इच्छा जताई जा रही है कि kuldeep yadav की जगह पे राहुल त्रिपाठी खेल सकते हैं, या क्योंकि, क्योंकि वो एक स्पिनर बॉलर है तो किसी स्पिनर बॉलर को भी जगह मिल सकती है। लेकिन दोस्तों बीसीसीआई ने अभी कुछ भी निश्चित नहीं किया है। दोस्तों इस सिरीज़ में इंडियन टीम के लिए पहली बार rishabh pant कप्तानी करते हुए नजर आएंगे और वो चाहेंगे कि वो, वो ये सिरीज़ जिताएं और ख़ुद को प्रूफ करें।
क्योंकि दोस्तों कुछ दिनों पहले ही rishabh pant अपने आईपीएल की टीम को क्वालिफाई ना कराने के कारण अपनी कप्तानी को लेके काफ़ी ट्रोल हुए थे।
rishabh pant चाहेंगे कि वो पुरानी सभी बातों को भूल जाएं और एक फ्रेश शुरुआत करें और team India को अपनी कप्तानी में यह सिरीज़ जिताएं। दोस्तों आपको क्या लगता है hardikpandya और rishabh pant में बेहतरीन बल्लेबाज और कैप्टन कौन हो सकता है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य दें। Thanks for watching.